फ्रेंड्स, आज हम करंट अफेयर के इम्पॉर्टेंट टॉपिक फिल्म से संबंधित अवार्ड डिस्कस करेंगे, जो कि आपके आने वाले एयरफोर्स और नेवी एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट है। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है 92वां ऑस्कर पुरस्कार 2020। 2020 में 92वां ऑस्कर पुरस्कार किसे मिला है? तो सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? पैरासाइट मूवी को मिला है, जो कि पहली गैर अंग्रेजी फिल्म है, पहली नॉन इंग्लिश मूवी है। ठीक है, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसे मिला है? जॉनिक फिनिक्स को जोकर मूवी के लिए मिला है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला है? तो रेनी जेलवेगर को जूडी मूवी के लिए मिला है। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड किसे मिला है? तो बॉन्ग जून हो को मिला है पैरासाइट मूवी के लिए। ठीक है, सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का अवार्ड किसे मिला है? तो ब्रैड पिट को मिला है। किसे मिला है? ब्रैड पिट को। अवार्ड से आपके एग्जाम में यही पॉइंट्स पूछे जाते हैं कि सर्वश्रेष्ठ फिल्म कौन सी रही है, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसे मिला है, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला है, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड किसे मिला है। तो हम इस वीडियो में यही पॉइंट्स डिस्कस करेंगे। ठीक है, और हमने इन अवार्ड्स के पिक्चर भी दिए जिससे कि आप इसको रिलेट करके याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है 73वां बाफ्टा पुरस्कार 2020। 2020 का बाफ्टा पुरस्कार, बाफ्टा पुरस्कार देता कौन है? ब्रिटिश अकेडमी देती है। सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? तो 1917 मूवी को मिला है। ठीक है, और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसे मिला है? तो जॉनिक फिनिक्स को मिला है जोकर मूवी के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला है? रेनी जेलवेगर को मिला है जूडी मूवी के लिए। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड किसे मिला है? तो सैम मेंडेस को मिला है। जिनको Oscar Award किन किन को मिला है? जॉनिक फिनिक्स को भी मिला है और रेन जेलवेगर को भी मिला है। इन दोनों को Oscar Award भी मिला है और इन्हें बाफ्टा अवार्ड भी मिला है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है 62वां Grammy awards 2020। Grammy award जो है वो म्यूजिक की फील्ड में दिया जाता है। ठीक है, एल्बम ऑफ द ईयर का अवार्ड किसे मिला है? बिली एलिश को। रिकॉर्ड ऑफ द ईयर का अवार्ड किसे मिला है? बिली एलिश को। सॉन्ग ऑफ द ईयर का अवार्ड किसे मिला है? बिली एलिश को। यानी Grammy Award जो है वो किसको मिला है? बिली एलिश को मिला है। फिर वो field album of the year हो या रिकॉर्ड ऑफ द ईयर हो या सॉन्ग ऑफ द ईयर हो, मिला किसे? बिली एलिश को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है 77वां Golden Globe Award 2020। तो सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? 1917 फिल्म को मिला है।
सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसे मिला है? जॉनिक फिनिक्स को जोकर मूवी के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला है? रेनी जेलवेगर जूडी मूवी के लिए। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड किसे मिला है? तो सैमी मेड्रस को मिला है। जिन्हें बाफ्टा अवार्ड मिला है उन्हीं को Golden Globe Awards मिला है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पचासवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ हुआ है? तो गोवा में। सबसे पहला पॉइंट तो ये पूछा जाएगा कि भारत का पचासवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव कहाँ कराया गया है? तो ये गोवा में कराया गया है। सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? पार्टिकल्स मूवी को मिला है। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड किसे मिला है? तो जीजो जीजो जॉ, जॉस पेलीसेरी को जलीकट्टू मूवी के लिए मिला है। जीजो जॉस पेलीसेरी को जल्लीकट्टू मूवी के लिए मिला है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसे मिला है? तो सियो जॉर को मैरी गेला मैरी गेला मूवी के लिए मिला है। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला है? उषा जाधव को मिला है माए घाट के लिए। ठीक है, सिनेमा में जीवन पर्यंत योगदान के लिए पुरस्कार फ्रांसीसी अभिनेत्री इजाबेल हेप्टर को मिला है। किससे मिला है? इजाबेल हेप्टर को मिला है। ये कहाँ से हैं? तो ये फ्रांसीसी से हैं। ठीक है, icon of the golden jubilee award किसे मिला है? तो रजनीकांत को मिला है। नोट है कि 51वां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव जनवरी 2001 में कहाँ कराया गया है? गोवा में कंडक्ट कराया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है 65वां फिल्म फेयर पुरस्कार 2020 सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? तो गली बॉय को मिला है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसे मिला है? रणवीर सिंह को। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला है? आलिया भट्ट को। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड किसे मिला है? तो जोया अख्तर को। गली बॉय को फिल्म फेयर पुरस्कार 2020 में कुल 11 अवार्ड्स मिले। कितने? 11 अवार्ड्स मिले हैं और ये Film Fare Award की पिक है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है 66वां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2019 सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे मिला है? तो हिलोर मूवी को मिला है, जो कि एक गुजराती फिल्म है। सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? तो अंधाधुंध मूवी को मिला है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला है? सॉरी, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसे मिला है? तो आयुष्मान खुराना और विक्की कौशल, इन दोनों को मिला है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला है? कीर्ति सुरेश को मिला है। ठीक है, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड किसे मिला है? तो आदित्य धर को मिला है, जो उरी फिल्म के निर्देशक हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है बीसवा आईफा अवार्ड 2019, 21 आईफा अवार्ड 2019 का किसे मिला है? तो सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड राजी को मिला है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड रणवीर सिंह को मिला है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड आलिया भट्ट को मिला है। और सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड किसे मिला है? तो श्री राम राघवन को मिला है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दादा साहेब फाल्के आइकन अवार्ड 2020 किसे मिला है? ए विश्वास को मिला है। दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2019 किसे मिला है? मधुर मधुर भंडारकर, सलीम खान और हेलन, इन तीनों को मिला है। मधुर भंडारकर, सलीम खान और हेलन, इन तीनों को ये अवार्ड मिला है। कौन सा? दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार। लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसे मिला है? तो सलीम खान को मिला है life life time achievement award. Next question है यश चोपड़ा मेमोरियल पुरस्कार 2018 में आशा भोसले को, 2017 में शाहरुख खान को। जीसीबी डैनियल पुरस्कार, ये केरल का सर्वोच्च सम्मान है। कहाँ का? केरल का। ये किसे मिला है? तो फिल्मकार हरिहरन को। फिल्मकार हरिहरन को मिला है। किसके लिए मिला है? तो मलयालम सिनेमा में आजीवन योगदान के लिए मिला है। किसके लिए मिला है? मलयालम सिनेमा में आजीवन योगदान के लिए। तो ये थे हमारे आज के कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स जो कि हमने आपके साथ डिस्कस किए, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट है। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर, और अगर आपके कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Thank you.